जिन लोगों का जन्मदिन 23 जन्वरी को है, उन्हें हम सबकी तरफ से जन्मदिन की हारदिक्षुप कामनाएं आने वाले वर्ष में अपने स्वास्त का ध्यान रखिए करियर की स्थिती कुल मिला जुला कर आपकी बेहतर रहेगी धन की स्थिती आपकी अच्छी रहेगी, कर्ज से आपकी मुक्ती होगी अगर आप अविवाहित हैं, तो साल के अंत में अविवाहितों का विवाह हो सकता है क्या करेंगे? पूरे साल भर भगवान गनेश की अगर उपासना करें तो ये वर्ष आपके लिए बहुत बेहतर होगा आज की जिग्यासा है कि क्या शिवलिंग पर अर्पित किया गया प्रसाद ग्रहन नहीं करना चाहिए? शिवलिंग पर जो फल और मिठाई चड़ाई जाती है क्या उसे ग्रहन करना अच्छा नहीं है? शुब नहीं है? देखिए मान्यता ये है कि शिवलिंग पर अर्पित किया गया प्रसाद ग्रहन करने से दुख भोगना पड़ता है इस दोश के निवारन के लिए शिवलिंग के पास शाली ग्राम की इस्थापना की जाती है अगर शिवलिंग के साथ शाली ग्राम इस्थापित है तो शिवलिंग पर अर्पित किया गया प्रसाद आप ग्रहन कर सकते हैं और अगर शिवलिंग के साथ शाली ग्राम इस्थापित नहीं है तो ऐसे शिवलिंग पर अरपित किया भोग प्रसाद आप ग्रहन नहीं करेंगे अगर आपको किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से किसी काम के लिए मिलना हो कि आप उस व्यक्ति से मिले और आपका काम बन जाए बहुत important हो तो क्या उपाय करेंगे जिस दिन आपको व्यक्ति से मिलने जाना हो उस दिन सुबह हनुमान जी को लाल फूल चड़ा दीजिएगा इसके बाद बोल बोल कर एक बार हनुमान चालिसा पढ़िएगा घर से निकलते समय जो लाल फूल आपने हनुमान जी को अर्पित किया था उस लाल फूल को अपने पास रख लीजिएगा आपकी मुलाकात सफल होगी और आपका काम बन जाएगा देखिए बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिनका खर्चा कंट्रोल में ही नहीं आता खर्चे उनके काबू में आते ही नहीं कुछ न कुछ फिजूल खर्ची करते रहते हैं कुछ न कुछ खरीदते ही रहते हैं खर्चे उनके समाप्त नहीं होते बचत तब करेंगे ना जब खर्चा कंट्रोल कर पाएंगे तो जो लोग अपने खर्च करने की बेवज़ा के खर्चों की आदत से परिशान हैं, उन्हें एक सोने का छला, केवल सोने का एक छला या पीतल का एक छला, दाहिने या बाएं हाथ की राइट या लेफ्ट हैंड की छोटी उंगली में पहन लेना चाहिए दाहिने या बाएं हाथ की छोटी उंगली में बुद्धवार को प्रातह एक सोने का छला पहन लीजिए, ये आपके खर्चों को बिलकुल रोक देगा, बेवज़ा के एकस्पेंडीचर नहीं होंगे, या बेवज़ा के ऐसे मौके नहीं आएंगे, जब आपका पैसा आपको मिलेगा भविश्य से जड़े हर सवाल का जवाब, डाउनलोड कीजिए आइस्टु तक एप और चिटकी में जड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से